जय हिंद, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं श्रीदेव सुमन का बीएड से संबंधित क्या अपडेट आई है उसको बताऊंगा। काफ़ी सारे जो है चैनल पर ये कमेंट आ रही थी कि सर काउंसलिंग का रिज़ल्ट कब आएगा, फर्स्ट काउंसलिंग का रिज़ल्ट कब आएगा, मेरिट लिस्ट कब आएगी, सेकंड काउंसलिंग कब होगी। इन सभी चीज़ों पर हम इस वीडियो में बात करेंगे और साथ में मैं ये बात ये भी बताऊंगा कि आप जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है उनको अभी से बना लें, क्योंकि वो एडमिशन के समय आपको जो है ज़रूरी चाहिए होंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आप सीटेट और यूटेट के बारे में पढ़ना चाहते हैं और जी के वीडियो चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें, क्योंकि बीएड के बाद आपको सीटेट या फिर टेट अर्थात जो यूटेट है आपको वो क्वालिफाई करना ही पड़ेगा, तभी आप किसी भी सरकारी में एज ए गवर्नमेंट टीचर आप एलिजिबल हो पाएंगे। तो इसको आप ध्यान में रखें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी मैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। मैं लॉगिन करके आपको अंदर का दिखाऊंगा, इंटर जो इंटरनल है वहाँ पर क्या-क्या नोटिफिकेशन आ रखे हैं या रिज़ल्ट जारी हुआ है अथवा नहीं। वैसे अभी तक इसका रिज़ल्ट जो है जारी नहीं हुआ है। पहली काउंसलिंग का आप ध्यान रखेंगे, जब इसका रिज़ल्ट जारी हो जाएगा उसके बाद का स्टेप है कि आपका एडमिशन कराना होगा, उसके बाद ही यहाँ पर सेकेंड काउंसलिंग के लिए यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन होंगे। तो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को फिलअप करके मैं यहाँ पर लॉगिन कर लूँगा। और एक चीज़ का ध्यान रखिए, कई लोग कह रहे थे कि जो हमारी इसकी साइट है वो खुल नहीं रही है, तो आप क्या करेंगे इसको ओपन करने के लिए जो वहाँ पर एक एडवांस करके नीचे पर लिखा आता है, तो एडवांस में आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आप जो लिंक दिया होगा नीचे पर उस पर क्लिक करेंगे तो ये आपका खुल जाएगा। तो बैक टू सेफ्टी पर नहीं करना है आपको, कहाँ पर क्लिक करना है, एडवांस मोड पर क्लिक करना है, तो आपका ये जो है ओपन हो जाएगा। तो लॉगिन करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने लॉगिन कर रखा है और ये किसी का यहाँ पर पेज है। तो जो भी अपडेट है वो यहाँ पर आपको दिख जाएंगी, क्योंकि अगर रिज़ल्ट जारी हुआ होगा या फिर आपको कॉलेज अलॉट हो गया होगा तो यहाँ पर आपको वो नोटिफिकेशन दिख जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं जो काउंसलिंग एप्लीकेशन फॉर्म का यहाँ पर दिखा रहा है कि click here to print counselling form. अगर यहाँ पर रिज़ल्ट जारी हो गया होता या कॉलेज अलॉट हो जाता तो यहाँ पर दिखाई देता कि आप काउंसलिंग का रिज़ल्ट डाउनलोड करिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन स्टेटस में college choice for counselling is successfully completed. और अगर आप सेकंड काउंसलिंग करना चाहते हैं और उसका जो प्रोसीजर है वो जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल में जाकर उसको देख लें कि क्या-क्या स्टेप्स हैं। बाकी कॉलेजेस की लिस्ट होगी या फिर फ़ी स्ट्रक्चर, क्या-क्या चीज़ें हैं वो भी वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप देख सकते हैं। सिद्धदेव सुमन की अलग से वेबसाइट है, सॉरी प्लेलिस्ट है, और ऐसे ही फिर कुमाऊँ और एस एस जे यू की। तो ये तो हो गया हमारा रिज़ल्ट से रिलेटेड बात है। अब कई लोग ये पूछ रहे थे कि इसका रिज़ल्ट कब आएगा, तो इसका रिज़ल्ट आई होप कि जल्द ही आ जाना चाहिए, एक वीक में तो आ ही जाएगा, क्योंकि ये डिले कर रहे हैं कई जो है बहुत बहुत ज़्यादा।
तो उसके बाद ही जब एडमिशन होंगे तब आपका सेकंड काउंसलिंग का यहाँ पर फॉर्म निकलेगा। तो ये बातें थी। बाकी नेक्स्ट चीज़ थी कि कई लोग ये भी पूछ रहे थे कि मेरिट क्या जाएगी, तो मेरिट का मैंने आपको बताया था कि जब पहली काउंसलिंग का रिज़ल्ट आ जाएगा उसके बाद ही हम यहाँ पर कुछ कह पाएंगे, या फिर वहाँ पर एक चीज़ होती है कि अनसर्टेन होता है। तो ये चीज़ें थी। बाकी आप देख सकते हैं मैंने जो प्रीवियस ईयर कट ऑफ है उसको जो है अपलोड कर रखा है, वहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने में कॉलेज मिल रखा है। बाकी मैं एक बार आपको एक इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स दिखा देता हूँ कि आपको क्या-क्या यहाँ पर जो है एडमिशन के समय चाहिए होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एडमिशन के समय आपको इन्हीं डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। बाकी ऑफिशियल जो भी जारी होगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो बीएड का एंट्रेंस का रिजल्ट होना चाहिए, प्रमाण पत्र, आवेदन पत्र, हाई स्कूल इंटरमीडिएट का मार्कशीट सर्टिफिकेट, स्नातक प्रथम द्वितीय अगर तृतीय अगर आप लगाना चाहें, या स्नातकोत्तर आप लगा रहे हैं तो स्नातकोत्तर का टीसी और कैरेक्टर सर्टिफिकेट, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, क्षैतिज ऊर्ध्वाधर आरक्षण सर्टिफिकेट, जो भी आपके कास्ट सर्टिफिकेट है वो, स्थायी निवास। और ये ध्यान रखें कि जो जनरल है उनको यहाँ पर कोई भी सर्टिफिकेट नहीं जो है देना पड़ता है, तो इसका ध्यान रखें। कई लोग ये भी पूछते हैं स्थायी निवास प्रमाण पत्र, डोमिसाइल, वेटेज मार्क्स का प्रमाण पत्र सबसे महत्वपूर्ण है, अदरवाइज़ आपको वहाँ पर सीट नहीं मिलेगी। मेडिकल सर्टिफिकेट तो आप कुछ ही दिन में बना सकते हैं, उसी दिन जिस दिन एडमिशन कराना होगा उसके अगले दिन ही या पिछले दिन आप बना सकते हैं, तो इस पर कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं बाद में ये चीज़ें होती हैं, अगर ये होंगी तो आपको मैं बता दूंगा। जैसे सेवारत हो तो अनापत्ति का, काउंसलिंग का, ट्रांजेक्शन, ये भी अब अगर कभी कई कई बार जो है मांग लेते हैं। आधार कार्ड की छाया प्रति, पासपोर्ट साइज फ़ोटो, तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी जो अभी से बना ले वो है आपके जैसे स्थायी नहीं बना है या फिर आय प्रमाण, सॉरी आय का उतना नहीं है, आय बाद में जब आपको काउंसलिंग सॉरी जो स्कॉलरशिप है तब के लिए आपको चाहिए होगा। वेटेज अगर नहीं है तो आप उसको बना लें। और साथ में जो आपका कौन सा सर्टिफिकेट होता है, एक होता है जाति प्रमाण पत्र, आप इसको ज़रूर बना लें, चाहे चाहे आप ओबीसी हो, एससी एसटी हो, क्योंकि ये पहले बना लेंगे। बाकी दिव्यांग इस प्रकार के सर्टिफिकेट हैं तो वो भी आप ज़रूर बना लें। तो ये सर्टिफिकेट्स हैं और ये अपडेट थी, तो जुड़े रहे। बाकी सीटेट और यूटेट की जो प्रीवियस ईयर पेपर है मैंने अपलोड करके, आप उनको जाकर देखिए, लगातार यहाँ पर अपलोड होते रहेंगे। धन्यवाद।